Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं हूँ प्रीति गुप्ता और मेरे चैनल Priti creation में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं नारियल के तेल का एक ऐसा लोशन जिससे हमारे फेस से सारे पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम, दाग धब्बों की प्रॉब्लम, एकने की प्रॉब्लम, चेहरे पे कालेपन की प्रॉब्लम, चेहरे पे झाइयों की प्रॉब्लम, चेहरे पे झुइयों की प्रॉब्लम, सब कुछ सॉल्व होने वाला है। तो आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कर दीजिए लाइक और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ दीजिए ज़रूर शेयर कीजिएगा। और बगल में जो सब्सक्राइब के पास घंटी वाली बेल आइकन होता है उसे ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, इस जिससे क्या होगा कि मेरे आने वाले हर वीडियो आप तक पहुंच पाएंगे। और मेरे इस चैनल पर सारे आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खे आते रहते हैं। मेरा एक पार्लर भी है, आ, सारी रेमेडीज़ में अच्छी अच्छी ब्यूटी टिप्स इस पर शेयर करती रहती हूँ। तो ये चैनल आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाला है। तो सबसे पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने एक बॉल लिया है। बॉल में मैंने लिया है एक चम्मच कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल के फ़ायदे बता दूँ दोस्तों, कोकोनट ऑयल में विटामिन ई होता है। ये हमारे दाग धब्बों को तो ठीक करता ही है, पिंपल्स की प्रॉब्लम को तो ठीक करता ही है, लेकिन आपने पुराने ज़माने से ये बात सुनी होगी कि अगर हमें कोई चोट लग जाती है तो भी उसके ऊपर भी हम कोकोनट ऑयल लगाते हैं। तो ये लोशन आपके बहुत ही काम आने वाला है, क्योंकि अगर हमारे चेहरे पर कुछ भी कटा फटा दाग धब्बे, पिंपल्स, कालापन, झाइयाँ झुर्रियाँ, तो इस लोशन से पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी। ये वीडियो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होने वाला है। दूसरा इंग्रेडिएंट जो मैं इसमें ले रही हूँ वो है लेमन। लेमन में सिट्रिक एसिड होता है जो हमारी स्किन के पोर्स के अंदर तक जाकर, रोम छिद्रों के अंदर तक जाकर हमारी स्किन से सारा ऑयल, डर्ट, पॉल्यूशन पूरी तरह से निकाल देता है और हमारी स्किन को बिल्कुल निखार देता है। अब हम लेने वाले हैं इसमें तीसरा इंग्रेडिएंट, और जो तीसरा इंग्रेडिएंट है दोस्तों वो है टर्मरिक। टर्मरिक टर्मरिक हमें बिल्कुल एक पिंच के रूप में लेना है। एक पिंच इसलिए क्योंकि हमें अपने फेस को पीला नहीं करना है। टर्मरिक यूज़ करने का पर्पज़ यहाँ यहीं पर है, अगर हमारे फेस के अंदर कोई भी बैक्टीरिया होंगे वो सारे टर्मरिक से किल हो जाएंगे, क्योंकि टर्मरिक एंटीसेप्टिक के रूप में काम करता है। देखिए, मैंने तीन चीज़ें मिला दी है, एक चौथा इंग्रेडिएंट मिलाना बाकी है। जो चौथा इंग्रेडिएंट हम लेने वाले हैं दोस्तों वो है रोज़ वाटर, यानी कि गुलाब जल। ज़्यादा बेहतर होगा कि आप घर का बना हुआ गुलाब जल यूज़ करें या फिर कोई अच्छे ब्रांड का गुलाब जल यूज़ करें जिससे आपका फेस चमक उठे। देखिए, इतनी क्वांटिटी हमें गुलाब जल की हमें इसमें मिला लेना है। इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। देखिए, मैंने अपने चारों इंग्रेडिएंट इसे बता दिए हैं। आप, आपको इसका उपयोग कैसे करना है वो भी इस वीडियो में जान लीजिए। वीडियो को आखिरी तक देखिए, आप कोई भी चीज़ मिस नहीं कीजिए, क्योंकि अगर आपने कोई भी चीज़ मिस कर दी तो शायद आप इसका पूरा फ़ायदा ना उठा पाए। दोस्तों, इसके फ़ायदे बता दूं मैं आपको। कोकोनट ऑयल जो है हमारी स्किन को पूरी तरह से रिपेयर करेगा। टर्मरिक हमारी स्किन से बैक्टीरिया को मार देगा। लेमन है वो हमारी स्किन के अंदर के पोर्स तक जाकर, पोर्स के अंदर तक जाकर सारे डर्ट पॉल्यूशन को रिमूव कर देगा।
और जो हमने लिया है रोज़ वाटर रोज़ वाटर हमारी स्किन को क्लीन करने का काम करेगा, यानी कि रोज़ वाटर भी हमारी स्किन के पोर्स के अंदर तक जाकर जो भी डर्ट पॉल्यूशन है उसको रिमूव करेगा और बिल्कुल गुलाब की तरह, रोज़ की तरह हमारे चेहरे को चमका देगा, चेहरे को सुंदर बना देगा, गोरा बना देगा। ये गोरा होने का तरीका है और इसका रिज़ल्ट भी इंस्टेंट मिलता है। तो देखिए, इसे आप अपने फेस पर किस तरीके से अप्लाई करें, आपको अपने फेस पर पहले किसी फेस वॉश से वॉश कर लेना है। कोई भी रेमेडी आप जब भी अपने फेस पर यूज़ करें, उसे अपने फेस पर यूज़ करने से पहले आप उसे अपने फेस वॉश से वॉश कर लीजिए। देखिए, इस तरीके से आपको इसे अपने पूरे फेस पर सर्कुलर मोशन में एटलीस्ट पाँच से दस मिनट, पंद्रह मिनट भी अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल है तो आप पंद्रह मिनट तक इसे अप्लाई कीजिए। आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप इसे पाँच से दस मिनट तक अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद आपको इसे अपनी स्किन पर एटलीस्ट दस से पंद्रह मिनट तक ऐसे ही रखे रहने देना है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप बीस से पच्चीस मिनट तक रखे रहने दीजिए, क्योंकि ज़्यादा देर तक रखे रहने से आपको इसका रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा मिलने वाला है। उसके बाद आप अपने फेस को, अपने हाथों को, अपने पैरों पर जहाँ पर भी इस रेमेडी का यूज़ करें, उसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए। और वॉश करने के बाद आप इसका रिज़ल्ट देख सकते हैं। इस, ये इंस्टेंट ग्लो देता है दोस्तों, ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि मेरे इस चैनल पर हमेशा आयुर्वेदिक नुस्खे आते रहते हैं जो कि सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल होते हैं। Thanks for watching friends.